हेलो बच्चों, नमस्कार। क्लास ट्वेल्थ का ये मॉडल पेपर सेकंड है, ठीक है। ऐसे ही मैं आपको फाइव मॉडल पेपर प्रोवाइड कराऊंगी, उसके बाद आपको आगे प्रीवियस ईयर पेपर और सभी भी आपको मिलेंगे। तो सबसे पहले हम सेकंड मॉडल पेपर सॉल्व करेंगे, ठीक है। सेकंड मॉडल पेपर जिसके लिए सबको पता है तीन घंटे पंद्रह मिनट का समय दिया जाता है। यहाँ पर हम उसके बाद निर्देश पढ़ेंगे, ठीक है। बोर्ड पेपर में भी आप लोग जब बैठोगे तो पेपर पाने के बाद बिल्कुल घबराएंगे नहीं। सबसे पहले आप लोग निर्देश को पढ़ेंगे कि हमें निर्देश क्या दिया जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर निर्देश यही है कि आप लोगों को पंद्रह मिनट का समय पेपर पढ़ने के लिए दिया जा रहा है और सभी प्रश्नों को हल करना है, एक भी प्रश्न छोड़ना नहीं है, ठीक है। तो चलिए पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, गद्य की दृष्टि, गद्य विधा की दृष्टि से आत्मकथा है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों में से नीड़ का निर्माण जो है आत्मकथा है, ठीक है। और मेरी असफलताएं रचना की विधा है, तो यह भी आत्मकथा है, मेरी असफलताएं आत्मकथा है, ठीक है। साहित्य लोचन के रचनाकार हैं, तो साहित्य लोचन के रचनाकार श्याम सुंदर दास हैं। अगला क्वेश्चन है, दक्षिण दक्षिण की भाषाएं और उनका साहित्य निबंध के लेखक हैं, तो प्रोफेसर जी सुंदर रेड्डी। रेखाचित्र पर आधारित रचना है, तो रेखा चित्र पर आधारित रचना है अतीत के चलचित्र, ठीक है। इसे महादेवी वर्मा ने लिखा हुआ है और अतीत के चलचित्र रेखाचित्र पर आधारित रचना है। उद्धव शतक किस काल की रचना है? उद्धव शतक आपको देखने से लगेगा कि यह भक्ति काल की रचना है, लेकिन यह भक्ति काल की नहीं बल्कि आधुनिक काल की है, ठीक है। भक्ति काल की नहीं, आधुनिक काल की है। उसके बाद प्रेम माधुरी के रचयिता हैं, तो प्रेम माधुरी के रचयिता जो हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र हैं। अगला, तुलसीदास की रचना नहीं है, तो रामचंद्रिका जो है तुलसीदास की रचना नहीं है, ठीक है। और प्रगतिवादी कवि नहीं है, इसमें चार कवि दिए हुए हैं, जो प्रगतिवादी कवि नहीं है उनको आपको बताना है। तो श्रीधर पाठक यहाँ पर प्रगतिवादी कवि नहीं है, ठीक है। सही सुमेल है, ठीक है, सही सुमेलित है। तो और रश्मि रथी खंड काव्य, तो आपका यही ऑप्शन बिल्कुल सही है, रश्मि रथी एक खंड काव्य है, ठीक है। और उसके बाद तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित अवतरणों को पढ़कर उन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो यहाँ पर आपको इन पर आधारित प्रश्नों के निम्नलिखित अवतरणों को पढ़ना है, यानी कि इस गद्यांश को पढ़ना है। उसके बाद आपको पांच प्रश्न यहाँ पर मिलेंगे जिसके आंसर आपको देने हैं और जिसको जो है दो दो नंबर सभी के आंसर हैं। ये फ़िलहाल आपके सिलेबस में नहीं है, तो अगला गद्यांश हम लोग देखेंगे, ठीक है। तो दोनों गद्यांश आपके सिलेबस में नहीं है, तो हम लोग इसको भी हटाएंगे। फ़िलहाल जो प्रश्न पूछा जाएगा वो आपके सिलेबस से पूछा जाएगा। बोर्ड एग्जाम में जो आपके प्रश्न आएंगे वो सिलेबस से आएंगे, ठीक है। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है।
निम्नलिखित पद्यांशों को पढ़कर उन पर आधारित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर कर क्या कर सकती थी मरी मंथरा दासी, मेरा ही मन न रह सका निज विश्वासी, जल पंजर गा गत अब धरे अधीर अभागे, वे ज्वलित भाव थे स्वयं मुझी में जागे। यहाँ पर जो है कैकेयी अपने लिए बोल रही हैं कि मैं मंथरा की कोई गलती ही नहीं है, सारी गलती मेरी है, उसकी क्या औकात थी, वह तो एक दासी थी, मेरा ही मन जो है विश्वास नहीं किया राम पर और मैंने ही यह सब किया है, इसी तरह से। तो यह आपका कैकेयी के अनुताप, कैकेयी का अनुताप से लिया गया है, ठीक है, कैकेयी का अनुताप। लेखक कौन है? लेखक हैं मैथिली शरण गुप्त। कौन है? मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। सभी लोग याद कर लीजिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन आएंगे। तो इतना आपका दिया हुआ है, यहाँ पर पांच प्रश्न दिए गए हैं। प्रस्तुत पद्यांश में कैकेयी की किस व्यवस्था को प्रस्तुत किया गया है, तो उसको लिखना है। उपर्युक्त पद्यांश का संदर्भ लिखिए, संदर्भ में आपको लेखक का नाम, पाठ का नाम लिखना है। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए, तो रेखांकित अंश की व्याख्या यानी कि जो यहाँ पर आप ब्लैक में दे रहे हो, ब्लैक जितना दिया हुआ है उतने का आपको अर्थ लिखना है, ठीक है। उसके बाद कैकेयी अपने कर्मों पर पछताते हुए क्या कहती है, तो वही पछताते हुए कहती है कि मंथरा की कहीं कोई गलती नहीं है, मेरा ही मन विश्वासी न हो पाया। ज्वलित विश्वासी, ठीक है, शब्दों में से प्रत्यय शब्द छांट कर लिखिए। ज्वलित में इत होगा, ठीक है, विश्वासी में आसी होगा। अगला है आपका यहाँ पर जो कि आपके सिलेबस में नहीं है तो इसको हम लोग नहीं देखेंगे। पांचवा प्रश्न जीवन परिचय का होता है, जिससे कि लेखक के जीवन का आपको साहित्यिक परिचय लिखना होता है। ट्वेल्थ के लिए साहित्यिक परिचय होता है, तो टेंथ के लिए जीवन परिचय होता है। तो आप लोगों को साहित्यिक परिचय देना है, उनकी कुछ कृतियाँ याद कर लीजिएगा, उसको लिखना है। पाँच नंबर यहाँ से मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पर देखिए तीन लेखक दिए गए हैं, फिलहाल आपके सिलेबस में जो है कन्हैयालाल मिश्र नहीं है, ये दोनों हैं, ठीक है। तो आपको इसका ध्यान रखना है, तीन लेखक का जीवन परिचय आपको तैयार करना है। निम्नलिखित कवियों में से किसी एक का साहित्यिक परिचय देते हो, ये कवियों के साहित्यिक परिचय आपको तैयार करने हैं, ठीक है। रामधारी सिंह दिनकर, सच्चिदानंद, हीरानंद, एक ही का आपको लिखना है, ठीक है। लाटी, उसके बाद कहानी, छठा प्रश्न कहानी है। लाटी कहानी आपके सिलेबस में नहीं है, बहादुर कहानी है और ध्रुव यात्रा और आपका पंचलाइट, ठीक है। तीनों में से दो तैयार कर लोगे आपका काम हो जाएगा। उसके बाद खंड काव्य आता है, ठीक है। तो खंड काव्य आपको जिला के अनुसार करना है, ये पता कर लीजिए अब, क्योंकि अभी आपके पास टाइम नहीं है, ठीक है। पता कर लो कि कौन सा खंड काव्य आपके जिला में चलेगा। और जिसको नहीं पता है और कहीं से नहीं पता चल पा रहा है, इतना पता है कि उसका कॉलेज कौन से ज़िला में है, तो सिलेबस का वीडियो है, उसमें आप जाकर देख सकते हो कि कौन सा खंडकाव्य कौन से ज़िले के लिए दिया हुआ है, ठीक है। निम्नलिखित अवतरणों का संदर्भ सहित हिंदी में अनुवाद कीजिए। तो खंड ब या फिर खंड ख जो भी रहता है, तो खंड ख में आपका जो है संस्कृत से और ग्रामर से प्रश्न पूछे जाते हैं। यहाँ पर जैसे महामनस्विन मदन मोहन मालवीय जन्म प्रयागे, यहाँ पर आपको सात नंबर मिलेंगे। यह महामना मालवीय से है, ठीक है, महामना मालवीय, यह महामना मालवीय से ही पूरा टोटल दिया गया है, अथवा आपका यहाँ पर है, ठीक है, जो कि आपके सिलेबस में नहीं है। अगला पद्यांश का है, दिए गए पद्यांशों में से किसी एक का ससंदर्भ हिंदी में अनुवाद कीजिए, ठीक है। तो आपको इसका लिखना है कि कौन सा जो है, कौन से सिले, कौन से चैप्टर से है। तो उसके बाद दसवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित मुहावरों और लोकोक्तियों में से किन्हीं दो के अर्थ लिखिए, ठीक है। चार दिए गए हैं, दो के आंसर देने हैं, लेकिन पता आप चारों का लग कर लेना, ठीक है। पता सभी चीज़ होनी चाहिए, आंसर आपको दो देना है। ऊपर में पढ़ा करिए कि कितने का आंसर देना है। निम्नलिखित शब्दों के संधि विच्छेद का चयन लिख कर लिखिए, ठीक है, चयन कर लिखिए। तीन दिया हुआ है यहाँ पर, तीनों का लिखना है। तो रविंद्र का होगा संधि विच्छेद, रवि धन इंद्र, जहाँ पर आपको रवि धन इंद्र मिले उसी को आप टिक कर दो, ठीक। रविंद्र का संधि विच्छेद होगा रवि धन इंद्र, ठीक है। यद्यपि का यदि धन अपि, यदि धन अपि जहाँ मिले वहाँ सही ऑप्शन है। पवन का पोधन अनह होगा, तो जहाँ पर पोधन अनह हो उसको सही मारिए, ठीक है। ऐसे ही आपका फिलहाल ये आपकी विभक्ति में नहीं है, आत्मन और नामन, ठीक है, आत्मन नामन, ये आपको तैयार करना है, ठीक है। और बारहवा क्वेश्चन शब्द युग्म का होता है, इसको आपको देखना है। यहाँ पर आपको समझना है, जैसे ये दोनों दिए हुए हैं, आवरण आभरण, ठीक है। तो इसको आपको देखना है कि आवरण का क्या अर्थ होता है, आभरण का, ठीक है। जो ऑप्शन यहाँ पर सही हो उसको आप लिखोगे, ठीक है। ऐसे ही यह भी है। उसके बाद यहाँ निम्नलिखित शब्द में किसी एक शब्द के दो अर्थ लिखिए। यहाँ पर जैसे आप पर्यायवाची लिखते हो वैसे आपको इसको करना है, ठीक है। निम्नलिखित वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करके लिखिए। यहाँ पर देखिए शब्द दे दिया गया है, जिसकी इच्छाएं बहुत ऊंची हो, जिसकी इच्छाएं बहुत ऊंची हो तो उसको क्या कहते हैं, इच्छुक कहते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए विष्णु के उपासक, विष्णु के उपासक को क्या कहते हैं, वैष्णव।
विष्णु के उपासक वैष्णव होते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसी दो वाक्यों को शुद्ध करके लिखिए, ठीक है। यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको दो शुद्ध करके बताना है, ठीक है, दो नंबर मिलेंगे। अगला जो है रस छंद अलंकार है, रस छंद अलंकार आपको करना है, छः नंबर उससे मिलेंगे। छः नंबर आपको पत्र पर मिलेंगे। पत्र आपको बता दिया जाएगा कि सिलेबस के अनुसार कौन सा पत्र आपको तैयार करना है। उसके बाद आपका आता है निबंध, जो कि नौ नंबर का है, सबसे ज़्यादा नंबर का है, ठीक है। आपको निबंध में कौन सी हेडिंग का इस्तेमाल करना है, कौन सी हेडिंग डालकर आपको तैयार करना है निबंध को, जिससे कि इम्प्रेशन अच्छा पड़े, अच्छे मार्क आप गेन करो, ठीक है। तो देखिए जैसे यहाँ पर विज्ञान, व्यवसाय सभी के लिए दिया हुआ है, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट चीज़ें जैसे देखिए विज्ञान पर आप पढ़ लो, ठीक है, विज्ञान पर पढ़ लो, विज्ञान से जुड़े जितने भी निबंध पूछे जाते हैं सभी को आप करने की क्षमता रखते हो, अगर विज्ञान का आप अच्छे से पढ़े हुए हो, ठीक है। ऐसे ही आपका भारत नारी के प्रति है, नारी का एक तरह से जैसे नारी शक्ति पूछा जाता है फिर भी आप कर सकते हो, भारतीय समाज में नारी का क्या महत्व है फिर भी आप कर सकते हो। कोई भी निबंध आए, ठीक है, टॉपिक पर ध्यान दो। जैसे स्वास्थ्य और शिक्षा है, ठीक है, तो उसमें भी आप ये देख लो कि स्वास्थ्य और शिक्षा में क्या चीज़ है, उस चीज़ को टॉपिक को तैयार करो, ठीक है। फिर आपका स्वास्थ्य के लिए पूछा जाए, योग के लिए पूछा जाए, किसी भी चीज़ के लिए पूछा जाए तो आप आसानी के साथ कर सकते हो, ठीक है। तो हमारा जो है मॉडल पेपर सेकेंड भी कंप्लीट हो चुका है। तो सभी बच्चे पूरा वीडियो देखेंगे और देखने के बाद अगर आपको कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह से मैं सारे model paper, previous year paper और सभी सिलेबस आपके तैयार कराऊंगी और सभी क्वेश्चन आपको कराऊंगी हर सब्जेक्ट के। और चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तीसरे मॉडल पेपर के साथ। धन्यवाद।